हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। जैसे कि दोस्तों आज आपका SSC GD का 13 जनवरी का फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम हो गया है। तो दोस्तों जिसका मैं आपको 100% रियल क्वेश्चंस का आंसर के साथ इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि आज किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया है। तो दोस्तों पहला प्रश्न पूछा गया है, 2011 की जनगणना के अनुसार दूसरी सबसे कम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? तो 2011 के जनगणना के अनुसार दूसरी सबसे कम साक्षरता दर वाला राज्य पूछा गया है, तो अरुणाचल प्रदेश इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ का कितना साक्षरता दर प्रतिशत कितना है, तो पैंसठ पॉइंट थ्री एट प्रतिशत है। अब बात कर लेते हैं 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार जो है भारत के सबसे कम साक्षर राज्य है, यानी पहले नंबर पर है। ठीक है, और सबसे अधिक साक्षर राज्य किस राज्य का है, तो केरल राज्य का है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है, खाना पकाना कौन सा रस परिवर्तन है? तो खाना पकाना कौन सा परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन है। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई थी? भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1927 में हुई थी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं पहला अध्यक्ष, भारतीय ओलंपिक संघ के पहला अध्यक्ष जो है दोराबजी टाटा थे। ठीक है, और भारतीय ओलंपिक संघ के मुख्यालय की बात करें तो मुख्यालय है नई दिल्ली, और वर्तमान में इसका अध्यक्ष जो है पीटी उषा है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना कब किया गया था, तो अठारह सौ चौरानवे में। मुख्यालय इसका लौसाने स्विट्जरलैंड में है, और अध्यक्ष जो है थॉमस बाच जो जर्मनी के हैं। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है कि 1950 में संविधान लागू होते समय क्या शामिल नहीं था? तो 1950 में संविधान लागू होते समय क्या शामिल नहीं था, तो मौलिक कर्तव्य शामिल नहीं था। तो इसका सही आंसर हो जाता मौलिक कर्तव्य। ठीक है, अब दोस्तों मौलिक कर्तव्य जो है बयालीसवें संविधान संशोधन 1946 के द्वारा जोड़ा गया है। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई? तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई? 1 अक्टूबर 1937 को हुई। ठीक है, अब आपसे क्वेश्चन यदि पूछा जाएगा कि जाएगा कि वर्तमान में 50वां मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो वर्तमान में 50वां मुख्य न्यायाधीश जो है डी वाई चंद्रचूड़ है। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है, चंद स्थिरता के साथ स्थिरता के साथ विकास कौन सी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य है? तो कौन सी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य है? चौथी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि दोनों उद्देश्य जो है चौथी पंचवर्षीय योजना का पहला उद्देश्य कौन है, तो स्थिरता के साथ विकास, जो आपको क्वेश्चन पूछा गया है, और दूसरे पंचवर्षीय योजना जो है आत्मनिर्भरता की स्थिति प्राप्त करना। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है कि किस योजना के तहत सरकार स्ट्रीट वेंडर्स को एक वर्ष के लिए दस हज़ार रुपये तक लोन बिना गारंटी के देती है? तो किस योजना के तहत? पीएम स्वाधीन पीएम स्वनिधि योजना के तहत, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है 2018 एशियन खेल का मोटो यानी थीम क्या था? तो 2018 एशियन खेल का मोटो जो था एनर्जी ऑफ एशिया था, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि 2018 एशियन खेल में भारत का रैंक क्या था? तो भारत का रैंक आठवां था, जिसमें 16 स्वर्ण, 23 सिल्वर और 31 ब्रॉन्ज जीता था। टोटल 70 मेडल जीता था, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि कौन सा अभिनेता 2022 में पश्चिम बंगाल से एमपी बने हैं? तो कौन सा अभिनेता जो है 2022 में पश्चिम बंगाल से एमपी बने हैं? शत्रुघ्न सिन्हा, ठीक है। तो शत्रुघ्न सिन्हा इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारत में माइक्रो फाइनेंस को कौन नियंत्रित करता है? तो भारत में माइक्रो फाइनेंस को कौन नियंत्रित करता है? तो आरबीआई नियंत्रित करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अगला प्रश्न जो पूछा गया है, नागालैंड का सेकेर नागालैंड के सेकर नेई फेस्टिवल कितने दिनों तक मनाया जाता है? तो नागालैंड का सेकेंड नेई फेस्टिवल जो है कितने दिन तक मनाया जाता है? दस दिनों तक मनाया जाता है। तो दस दिन इसका सही आंसर हो जाएगा। अब मैथ से फार्मूला पूछा पूछा गया है और दोस्तों रोज एक फार्मूला पूछा जा रहा है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो मैथ से पूछा गया जो फार्मूला है कि बेलन का आयतन का फार्मूला पूछा गया है, तो बेलन के आयतन का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच. अब दोस्तों आगे आपसे पूछा जाएगा, उसको ध्यान रखिएगा कि बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होता है two pi R H plus two pi R square, ठीक है। अगर आपसे शंकु का आयतन पूछा जाएगा तो शंकु का आयतन होता है वन बटा three pi R square H. शंकु का पृष्ठ क्षेत्रफल पूछेगा तो पाई आर एल होता है, ठीक है। अब हिंदी में पूछा गया है कि उत्थान का विलोम शब्द पूछा गया है, तो उत्थान का विलोम शब्द होता है पतन, तो पतन इसका सही आंसर हो जाएगा। इंद्र का पर्यायवाची शब्द पूछा गया है, तो इंद्र का पर्यायवाची शब्द जो है देवराज होता है, ठीक है। तो दोस्तों आज इतना क्वेश्चन पूछा गया है, टोटल लगभग छब्बीस क्वेश्चन का एनालिसिस देखे हैं, ठीक है। तो आज वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको इसी तरह का एनालिसिस डेली आपको दिया जाएगा, ठीक है। जय हिंद।